सब को नमस्कार करोना काल में डॉक्टर्स ने मेडिकल स्टाफ ने स्वास्थिकम कर्मियों ने पैरामेडिकल ने लोगों की बहुत सेवा की लोगों की जान बचाई और कई-कई डॉक्टर्स को स्वास्थिकमियों को मैं जानता हूं जो कई-कई दिनों तक अपने घर नहीं रात दिन 24 घंटे मेहनत करके उन लोगों ने हम लोगों की जान बचाई कई डॉक्टर्स को स्वास्थ कर्मियों को मैं जानता हूँ जो लोगों की सेवा करते करते उनको खुद करोना हो गया और वो दुनिया छोड़के चले गए शहीद हो गए पूरा देश सारी इंसानियत इनकी कर्जदार है इनको जितना शुक्रियादा करें उतना कम है शब्द नहीं है हमारे पास इनका शुक्रियादा करने के लिए दिल्ली सरकार अकेली सरकार है पूरी देश में हमने एक एक करोड रुपए की सहायता उन लोगों को फ्रंट लाइन वर्कर्स को कि विल स्वास्त कर्मियों को नी फ्रंट लाइन वर्कर्स को दी जो की लोगों की सेवा करते हुए जिनको करोना हो गया करोना का काम करते हुए जिनने करोना हो गया जो शहिध हो गए ऐसे लोगों के परिवारों को एक एक क्रोड रुपए की सम्मान राशी दी हम लोगा नहीं अब ये समय है सभी डॉक्टर्स, सभी स्वास्तिकर्मियों को ये कहने का ये जताने का, ये बताने का कि हम सब उनके कितने शुक्र गुजार हैं उनका सम्मान करने का, सभी डॉक्टर्स को स्वास्थ कर्मियों का सम्मान करने का, हर वर्ष, देश, ऐसी कुछ चुनिंदा हस्तियों को भारत रत्न और पद्मा एवार्ड से सम्मानित करता है, जिन लोगों ने अपने अपने क्षेत्र के अंदर बहुत अच्छा काम किया, प्रतिभा दिखाई, इस वर्ष और ये पद्मा एवार्ड के लिए, मैं तीन एवार्ड की बात कर रहा हूं, पद्मभूशन, पद्मविभूशन और पद्मश्री, इन तीन एवार्ड के लिए क कि अगर राज्य सरकारें अपने अपने राज्य से किसी ऐसी हस्ती का नाम देना चाहें, तो राज्य सरकारें भी अपनी तरफ से नाम भेजती हैं पद्मा एवार्ड के लिए, दिली सरकार ने तै कि इस बार हम केवल डॉक्टर्स और स्वास्थिकर्मियों के नाम पद्मा पद्मा एवाड्स के लिए भी हैं कि हम आपके शुक्र गुजार एं और हम उनका सम्मान करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि में इस बार के पद्मा एवाड्स उन लोगों को डॉक्टर्स को और स्वास्ते करमें को दिये जाएं तो दिली सरकार ने तया किया है कि हम केवल डॉक्टर्जों स्वास्थेकर्मियों के नाम केंद्र सरकार को भेजेंगे और यह नाम जंता बताएगी जनता को जाधा पता है कि किन डॉक्टर्स ने कितना अच्छा काम किया कितनी अच्छी सेवा कि किस डॉक्टर ने कितनी शिद्दत के साथ कितने कुर्बानी करके सेवा कि तो एक email address हम लोग जारी कर रहे हैं padma awards.daily.gmail.com इसके उपर कोई भी वेक्ति किसी भी डॉक्टर या किसी भी स्वास्थे कर्मी का नाम और उसने क्या काम किया उसकी सारी description आप क्यूं चाहते हैं कि उनको padma award मिले वो सारी description आप हमें 15 अगस्त तक भेज दीजिए कोई भी नागरिक दिल्ली का कोई भी नागरिक भेज सकता है आप हमें ये सारी details भेज दीजिए एक हम लोग ने search and screening committee बनाई है जिसके अध्यक्ष मनिश से सोधिया जी है वो committee उसके अगले 15 दिन के अंदर ये सारे नामों को screen करके decide करेगे कि किन नामों को दिल्ली सरकार के तरफ से recommend किया जाए और फिर वो नाम हम केंदर सरकार को भेजेंगे केंदर सरकार को नाम भेजने की अंतिमतिति 15 सितंबर है तो हम चाहते हैं कि 15 अगस तक हमारे पास अगर नाम आ जाएंगे तो उनकी हम screening करके समय रहते किन दर सरकार को अपनी तरफ से नाम भेज देंगे मैं फिर से अपने सभी डॉक्टर, सभी स्वास्थे कर्मियों का बहुत-बहुत शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ और मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि सारा देश, सारा देश के पूरी दुनिया आपकी अभारी है, हम सब लोग आपके अभारी है और ये एक छोटा सा तरीका है, हमें आपको सम्मानित करने का बहुत-बहुत शुक्रिया